जो आज मैं आपको टूल दिखाने वाला हूं, ये टूल आपको स्टेप बाय स्टेप कंटेंट को ड्राफ्ट करने में हेल्प करेगा और one of the most effective tool this days मैंने देखा है। वेल, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, इसके अंदर नॉट ओनली ब्लॉगिंग बट अगर आपको ईमेल ड्राफ्ट करना है, अगर आपको यूट्यूब से रिलेटेड कोई कंटेंट आइडियाज जनरेट करना है, सारी चीजें ये सिंगल टूल आपके लिए करके देगा। ब्लॉगिंग को किस तरीके से कंप्लीटली एआई के थ्रू ऑटोमेट किया जा सकता है और बेस्ट पार्ट इसकी जो कंटेंट आप लिखेंगे वो अनडिटेक्टेबल होगा most of the AI tools के द्वारा। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट स्ट्रक्चर दिखाने वाला हूं। प्रीवियसली हमने डिजाइन किए थे कुछ ऐसे वीडियोस जहां पे मैंने आपको बताया था कि ChatGPT की हेल्प से आप कैसे एआई पावर्ड कंटेंट लिख सकते हैं, लेकिन द चैलेंज इसकी ChatGPT में आपको यह पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करना है, मतलब जितना पूछेंगे उतने वो जवाब देगा। लेकिन जो आज मैं आपको टूल दिखाने वाला हूं, ये टूल आपको स्टेप बाय स्टेप कंटेंट को ड्राफ्ट करने में हेल्प करेगा और one of the most effective tool this days मैंने देखा है। सो गाइस, इस चैनल पे ऐसी ब्लॉगिंग, एफिलिएट और यूट्यूब की प्रीमियम टिप्स हम शेयर करते रहते हैं। सिर्फ इस चैनल की एक मिनिमम फीस है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और बिना किसी डिले के चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। तो जिस टूल को हम यूज करने वाले हैं हमारे कंटेंट को ड्राफ्ट करने के लिए, उसका नाम है ग्रेविटी राइट। मैं रिसेंटली बहुत सारे टूल्स को डिटेल चेक कर रहा था, कौन सा टूल किस चीज में हेल्प कर सकता है। After doing a research I came across this tool. Well, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, इट इज मोर अराउंड कि एग्जैक्टली ये टूल कैसे आपकी हेल्प कर रहा है। अगर आपको सही लगे तो आप डेफिनेटली इस टूल के साथ में जा सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये टूल करता क्या है, वही सेम प्रोसेस इसके अंदर नॉट ओनली ब्लॉगिंग बट अगर आपको ईमेल ड्राफ्ट करना है, अगर आपको यूट्यूब से रिलेटेड कोई कंटेंट आइडियाज जनरेट करना है, सारी चीजें ये सिंगल टूल आपके लिए करके देगा। एंड द बेस्ट पार्ट इज, जब मैं इसका प्राइसिंग चेक कर रहा था, you will get to know कि इसका फ्री प्लान है जहां पर आप 5000 से भी ज्यादा वर्ड पर मंथ फ्री में जनरेट कर पाएंगे। सो अगर आपका 2000 वर्ड का आर्टिकल है, 5000 वर्ड का आर्टिकल है, at least try this tool to get an idea कि किस तरीके से आपके लिए कंटेंट जनरेट करके देता है। And the rest plans as you can see over here. तो फटाफट से मैं फ्री अकाउंट के अंदर चला जाता हूं जो मैंने क्रिएट किया है, ताकि आप उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर सकें। Let's go to the screen. तो जस्ट नाउ आफ्टर मेरे ईमेल वेरिफिकेशन के बाद मैं इस अकाउंट के अंदर आ चुका हूं और लेफ्ट हैंड साइड में आपको बहुत सारे अदर स्ट्रक्चर दिख रहे हैं। जैसे कि अगर ब्लॉग लिखना है तो आप इस वाले वर्क फ्लो को यूज कीजिए और ये चीज मुझे इसकी सबसे ज्यादा पसंद आई। जैसे कि मैंने बताया था ChatGPT में आपको उसको पूछना पड़ता है कि इसके बाद क्या स्टेप्स फॉलो करूं, यहां पर आपको स्टेप बाय स्टेप ये चीजें फॉलो करनी और ये आपके लिए कंटेंट क्रिएट करके देगा। सिमिलरली अगर आप ईमेल मार्केटिंग कर रहे हैं, अगर आप इमेज के लिए प्रॉम्प्ट ढूंढना चाहते हैं जिसकी हेल्प से आप अदर इमेजिंग टूल्स के अंदर जाकर के डेफिनेटली इमेजेस क्रिएट कर सके, तो उस केस में आप इस टूल को यूज कर सकते हैं। अभी के लिए हमारा वीडियो डेडिकेटेड होगा ब्लॉग के वर्कफ्लो को लेकर और उसकी हेल्प से आप कैसे कंटेंट जनरेशन को कंप्लीटली ऑटोमेट कर सकते हैं। स्टेप वन, हमें क्या करना है, मान लीजिए किसी पर्टिकुलर टॉपिक के अराउंड हमें कुछ लिखना है, तो सबसे पहला पार्ट आता है आइडिया जनरेशन के बारे में लिखूं किसके बारे में। मान लीजिए कि हम जिस चीज के बारे में कंटेंट लिखने वाले हैं वो है How to make money with AI tools okay तो मान लीजिए कि हम इस पर्टिकुलर टॉपिक के अराउंड कुछ लिखना चाहते हैं तो हमें आइडियाज चाहिए। तो सबसे पहले आपको आपका कीवर्ड लिखना है and then after create content. जैसा आप लिखेंगे ये स्टॉप राइटिंग आपको करना पड़ेगा, अदरवाइज ये कंटिन्यूअसली आपको आइडियाज देता जाएगा। मैं यहाँ पे स्टॉप राइटिंग करता हूं तो यहां पर हमारे पास 10 आइडियाज आ चुके हैं और इनमें से हम एग्जैक्टली पिकअप करेंगे कि किस पे हमें कंटेंट लिखना है। तो that is number one, इसका आप यूज करेंगे टॉपिक के आइडिया जनरेट करने में। तो अभी यहाँ पे बहुत सारे आइडियाज आ गए हैं, जैसे कि AI tools, your pathway to profitable, your ultimate guide to making money. मान लीजिए कि ये वाला टॉपिक है जिस पे हम लिखने वाले हैं। इंश्योर करना आपको कि जब भी कोई कंटेंट आप यहां पर किसी तरीके का जनरेट करेंगे उसको कॉपी करके आपके गूगल डॉक में डाल दे, अदरवाइज वो लॉस्ट हो जाएगा। ओके, तो जैसे मैंने डाला, मान लीजिए कि ये हमारा टॉपिक है जिसके अराउंड हम कुछ लिखने वाले हैं। अभी ये चीज हमारे पास आ चुकी है। अभी जो नेक्स्ट पार्ट है वो है इसके अराउंड आउटलाइन कैसे डिजाइन करना है। जैसे कि मैंने प्रीवियसली वीडियो में भी बताया था कंटेंट के लिए आइडिया के मिलने के बाद उसमें क्या-क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए, क्या-क्या टॉपिक्स होने चाहिए, वो आपको पता करना है, राइट। तो उसके लिए आपको सेकंड वाले सेक्शन में जाना है कॉल ब्लॉग आउटलाइन, और यहां पर आने के बाद में आपका जो भी टॉपिक था, जो भी हमने सेलेक्ट किया, उसको एंटर करके क्रिएट कंटेंट पे क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली आपका पूरा कंटेंट का आउटलाइन एक तरीके से स्ट्रक्चर आपके सामने आ जाएगा। बस इसके अंदर कंटेंट फिल करना है। ChatGPT और इसमें डिफरेंस ये है गाइस कि जब आप ChatGPT में पूछते थे तो आपको आउटलाइन के बाद हर एक चीज के बारे में उससे पूछना पड़ता था कि भाई तू अभी मुझे अंडरस्टैंडिंग ऑफ एआई टूल्स पे कंटेंट बना के दे, अभी तू इन्वेस्टिंग इन एआई स्टॉक्स पे कंटेंट बना के दे। तो आप देख पा रहे हैं इसने पूरी तरीके से कंप्लीटली डिजाइन कर दिया है और अब भी डेटा यहां पर हमारे साथ शेयर कर रहा है। अगर यहां पर हम स्टॉप करना चाहते हैं, स्टॉप राइटिंग। लाइकवाइज हमने यहां पर एक पूरा स्ट्रक्चर हमको मिल चुका है, यहां पर करीबन 16 पॉइंट्स के अराउंड है जो इस पर्टिकुलर टूल ने हमको दिए हैं। अभी नेक्स्ट जो स्टेप है गाइस, हमारे पास आउटलाइन आ चुका है, तो मैं अभी क्या करूंगा, यही हमारा पूरा स्ट्रक्चर होने वाला है। मान लीजिए मैं यहां तक लिखता हूं कि, अ, ई कॉमर्स ऑप्टिमाइजेशन, मान लीजिए कि मैं इतने ही पॉइंट्स कवर करना चाहता हूं, इसको कॉपी करना है और आपको आपके वर्ड डॉक के अंदर डाल देना है। मतलब हमारा कंटेंट होगा वो इन सारे टॉपिक्स को कवर करेगा। ओके, तो ये हो गया इंट्रोडक्शन। ओके, तो यहां पर हो गया हमारा पूरा का पूरा टॉपिक जिसके अराउंड हम कंटेंट लिखने वाले हैं। ओके, अभी गाइस नेक्स्ट वाला जो पार्ट है वो है एक्चुअली कंटेंट को लिखना है बाय एआई टूल। अभी हम क्या करेंगे, एग्जैक्टली यहां पर आना है, जो आपने कॉपी किया एज it is paste करना है, ये इसकी खास बात है। ओके, और मान लीजिए कि एट the end जाके मैं लिखता हूं यहां पे समरी, ये मेरा लास्ट पॉइंट है, तो मैं क्या करूंगा इसको यहां पर समरी बना दूंगा एंड then after मैं इस वाले कंटेंट को कॉपी पेस्ट करता हूं and I will go back to the same tool और इस पूरे आउटलाइन को हम कॉपी करेंगे और हर एक आउटलाइन के लिए वो हमें कंटेंट बना के दे देगा। तो that is what I found this most powerful feature of this tool called GravityWrite. यहां पर आपको एक एक टॉपिक के बारे में पूछने की जरूरत है, जैसा अभी हमने किया, आप यहां से भी कॉपी कर सकते हैं, लेकिन ये कंटेंट बहुत ज्यादा लेंदी है सो मैं इसको पेस्ट नहीं करना। तो चलिए हम मैं काम करता हूं, पूरा का पूरा कॉपी कर लेता हूं। इसको मैंने कॉपी किया, अभी आपको आना नेक्स्ट वाला ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखना है। यहां पर आने के बाद ये इसकी खास बात है, ये आपको क्या बोल रहा है, आपका ब्लॉग का टॉपिक और ब्लॉग का आउटलाइन आपको यहां पर पेस्ट करना है। आपका जो टाइटल था उसको कॉपी करना है, देन सी द मैजिक. ये टूल आपके उस आउटलाइन की हेडिंग के अंदर, यहां पर आप टोन डिसाइड कर सकते हैं कौन से टोन में आपको कंटेंट चाहिए, तो ये ऑटोमेटिकली एवरी सिंगल आउटलाइन के अंदर एक्सपेंशन करेगा और उसके अंदर कंटेंट लिखता जाएगा। तो ये इसकी खास बात है, आपको कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली उसके लिए कंटेंट भी लिख देगा, जैसे कि आपको चैट जीटी में, जीपीटी में इंडिविजुअली पूछना पड़ता है, राइट। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं एग्जैक्टली यहाँ पे लिखा जा रहा है। मेक श्योर करना आपको कहीं पे क्लिक नहीं करना, अगर आपने कहीं पे क्लिक कर दिया तो ऑटोमेटिकली वो वहां से रीराइट करना लग जाएगा। So let it finish, okay, इसको एटलीस्ट फिनिश होने दीजिए। जैसे आप देख पा रहे हैं it is still writing enhancement या these and that, जो भी इसके टॉपिक आइडिया जो इसके दिमाग में है या फिर जो इसे डेटा प्रोसेस किया है वो सारा का सारा डेटा यहां पर ये पूरी तरीके से लिखेगा। तो आप देख पा रहे हैं it is still writing writing और एट द एंड जाकर के ये आपको समराइज करेगा कहां कहां पे हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि आपको लगता है कि it is good enough, come back and stop writing. जैसे आप करेंगे ऑटोमेटिकली इसको डिजाइन कर देगा जिस तरीके का कंटेंट आपको चाहिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कंटेंट ड्राफ्ट करेंगे, आपको इसको कॉपी करना है, go back to this tool and then after मान लीजिए कि यहां पर आप उस कंटेंट को पेस्ट कर देते हैं। जैसे मैंने इसको पेस्ट किया, आप देख पा रहे हैं आपका पूरा कंटेंट यहां पर रेडी है। Well the best part is जो कंटेंट इसने यहाँ पे क्रिएट किया है, if you will go little bit up, तो ये आपका टाइटल हो गया। इसके बाद में आप इसको हेडिंग्स बना सकते हैं, जो भी आपकी हेडिंग्स थी ये वाली, इसके बाद ये वाला, एक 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 टॉपिक को इसने एक्सपेंड किया, you can see here, उसके अंदर सब टॉपिक को इसने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो लाइकवाइज इस पर्टिकुलर टूल ने इसको डिजाइन कर दिया। अभी गाइस जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो होता है हमारे कंटेंट के लिए, इस ब्लॉग के लिए आपको इमेजेस कैसी होनी चाहिए, राइट, कि एग्जैक्टली इमेज कैसी बनानी चाहिए आपके इस इंडिविजुअल टाइटल के अंदर। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि हमारे पास ये सारे टॉपिक्स है, राइट। अब हर एक टॉपिक के अंदर ऑब्वियसली हमें एक इमेज ऐड करनी होगी to make it more engaging कि ई कॉमर्स के लिए ऑप्टिमाइजेशन करें। तो वो इमेज के आइडिया भी ये टूल आपको देगा, सिर्फ आपको आउटलाइन को पेस्ट करना है। देन आप देख पा रहे हैं ये एग्जैक्टली हर एक के लिए हमें यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट देने वाला है जो कि कुछ ऐसा लग रहा है। Let me stop it and reset this page. तो जैसे मैं यहाँ पे आउटलाइन को पेस्ट करता हूं, क्रिएट कंटेंट पे क्लिक करता हूं, you can see here कि इंट्रोडक्शन के अंदर इमेज क्या होनी चाहिए उसका पूरा आइडिया हमको दे रहा है। ai tools वाले सेक्शन के अंदर इमेज क्या होनी चाहिए उसका एक आइडिया दे रहा है। अभी आपको समझ में आ रहा है ये इमेज प्रॉम्प्ट लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है। मान लीजिए कि मैं इसको स्टॉप करता हूं, इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई text to image generator tools use करता है, जैसे कि मिड जर्नी हो गया, या फिर एक नया टूल है जो मार्केट के अंदर भी रिसेंट टाइम में मोस्ट पॉपुलर हो रहा है, वो है ब्लू विलो। इस टूल में होता क्या है एग्जैक्टली आपको यहां पर लिखना होता है इमेज एंड then after आपको टाइप करना होता है प्रॉम्प्ट, ओके, तो यहां पे imagine, okay, and then prompt, और इसके अंदर आपको समरी देना है और वो समरी भी ये टूल आपको दे देता है। सिर्फ आपको करना क्या है, यहां पर आकर के इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद इस तरीके के जो भी टूल्स आप इमेज जनरेटर यूज करते हैं आपको पेस्ट करना है, एंड then सी ऑटोमेटिकली ये टूल आपके लिए इमेजेस को जनरेट करके देगा। अभी के लिए यहां पर आप देख पा रहे हैं जिस तरीके से दूसरे लोगों के लिए इमेज जनरेट कर रहा है कि यहां पे पूछा कि girl working in IT company and act as a boss, उसके लिए इमेजेस आई। अगर आपको इस तरीके की इमेज चाहिए तो आप उन प्रॉम्प्ट्स को डायरेक्टली पेस्ट कीजिए, उस पर्टिकुलर सेक्शन के लिए जैसी इमेज होनी चाहिए वैसी इमेज आपको मिलेगी, उसको आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो वो इमेज आपको डाउनलोड करनी है ताकि यूनिक इमेजेस आपके ब्लॉग पोस्ट में आप ऐड कर सकें। That is how this tool can help you. इसके बाद गाइस नेक्स्ट वन इज, अगर आपको एडवांस ब्लॉग पोस्ट चाहिए या फिर यहां पर आप देख रहे हैं quick one click blog post, इसका मतलब क्या है, जैसे आप यहां पर आपका आइडिया डालते हैं आपको किसके बारे में चाहिए, तो आपको वो सारा स्टेप्स और ये फ्लो फॉलो करने की जरूरत नहीं है। सिंपली आपने जैसे ही यहां पर टाइटल डाला, ऐसे कि मान लीजिए कि मेरा टॉपिक ये है, ऑटोमेटिकली पूरी तरीके से आपको कंटेंट क्रिएट करके दे देगा। आपको कुछ अलग से बार-बार अलग-अलग फ्लोज के थ्रू जाने की जरूरत नहीं है। तो वन क्लिक के अंदर ये आपको पूरा कंटेंट डिजाइन करके दे देगा। एंड then after आपको इमेजेस चाहिए, यहां पर आ जाए और ऑटोमेटिकली इमेज का आइडिया ले लीजिए। And then after go back to the tool like Midjourney या फिर ब्लू विलो टाइप के जो भी free AI image generator tools हैं, इन प्रॉम्प्ट्स को डालिए, यूनिक इमेजेस बना दीजिए। तो इस तरीके से गाइस हमारे कंटेंट रेडी हो जाता है। ओके, तो अभी हमारे पास एक कंटेंट आ चुका है। अगर हम इसको वैलिडेट करना चाहते हैं कि क्या सही में कंटेंट एआई के थ्रू रिटर्न है या नहीं है, उस केस के अंदर आप टूल्स यूज कर सकते हैं जैसे कि writer dot com A I detection tool. लेकिन इसके एक लिमिटेशन है, यहाँ पे 1500 से ज्यादा कैरेक्टर्स आप इंसर्ट नहीं कर सकते। तो let's try with this one. हम थोड़ा सा अपर अपर जितने भी कैरेक्टर्स है उसको डाल करके देखते हैं। Let's see कि ये टूल क्या दिखाता है। यहाँ पे मैंने 1652 लिख लिया, तो चलिए little bit lower it down. Okay, likewise आप चेक कर पाएंगे कि एग्जैक्टली ये कंटेंट एआई रिटर्न है या नहीं। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 98% ह्यूमन जनरेटेड कंटेंट है ये। लाइकवाइज आप बाकी का कंटेंट भी चेक कर सकते हैं। एनीवेज एक चीज आपको ध्यान रखनी है, जब आप इसको राइट करते हैं, इसके मिडिल में जब इमेजेस ऐड करते हैं, इन, इन वर्ड्स को लिटिल बिट रिफ्रेश करते हैं, तो ये 100% ह्यूमन जनरेटेड कंटेंट बन जाएगा। तो इस तरीके से आप GravityWrite जैसे टूल को यूज कर सकते हैं जो आपको ओवरऑल ब्लॉगिंग ऑटोमेशन में और कंटेंट जनरेशन में हेल्प करेगा। अल्टीमेटली इसका यूज करके आप प्रॉपर रिसर्च कर सकते हैं। आपको ChatGPT जैसे obviously that's a free version, उसका वो एडवांटेज है, बट यहां पर आप वर्क फ्लो के साथ में डिफरेंट टाइप्स का कंटेंट जनरेट कर सकते हैं। या तो आप इसको 5000 वर्ड्स तक यूज कीजिए, understand how exactly this tool works, and likewise आप वैसे ही प्रॉम्प्ट ChatGPT को पूछ करके भी कंटेंट जनरेट कर सकते हैं। होपफुली इस वीडियो में आपको क्वालिटी इंफॉर्मेशन मिली होगी। ऐसे धमाकेदार Videos आगे भी आता रहेंगे। सिर्फ आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक। आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।